समय समय की सरकारों द्वारा पंजाब पुलिस की कई करमचारियों को डिस्मिस कर दिया था और इन करमचारियों ने अलग-अलग केस में हुई सजामी भुगत ली है लेकिन इन करमचारियों को अभी तक सरकार ने बहाल नहीं किया है इसी के चलते आज पंजाब के अलग- पेंदर सिंह के महल में पहुंचे इन करमचारियों ने पत्रकारों से बाचित करते हुए कहा कि जीं करमचारियों ने अलगलक मुकद्म उम्कारे को सरकार दूं को दूबb ils寂ञा भिस यह लान ने बताया कि सुप्रीम कोट डिली के सिंख सिविल अपील नमबर 677-2013 रूल के मताबिक 20 साल से उपर सर्विस कर चुके मुलाजिम जिनको महकमे ने डिस्मिस किया है कि और से की गई नौकरी जायदात के हक अनुसार है और विभाग की और से परताल पेंडिंग होने के कारण पैंशन ग्रेजिटी और लीव इन केस में रुकवाइड नहीं जा सकती और इन मुलाजिमों को महकमे की और से पैंशन देने का भी हक है इसमें बातचित करते हुए सब इंस्पेक्टर कृष्ण लाल ने कहा कि पंचापुर इसमें अलग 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 देशों में जिन मुलाजिमों को सजा हो चुकी है जहां वह सजा भुगच चुके हैं और वह अपनी नौकरी कर रहे हैं और नौकरी का पूरा लाप लेते हुए वह रिटायर हो चुके हैं उनकी तरह डिसमिस किये गए मुलाजिमों को जो की सजा भुगच चुके हैं उनको भी बहाल करते हुए नौकरी दी जाए या पूरी नौकरी को दे पर रखेगी। कोशिश करने एकतां दुरुस्ति पुझाब उनीकर्ण वेच मदद करने। कोशिश करने एकतां दुरुस्ति पूरा प्रोसा देता है। पटियालासी परदीप कुमार जसी, आजार टीवी नियूज करने एकता द।